सर्वेभ्यो नमो नमः। संस्कृत कक्षायां सर्वेषां स्वागतमस्ति। यथा वयं जानीमः, अस्मिन् समये राज्य शैक्षणिक शैक्षिक अनुसंधान परिषद रायपुरतः कक्षा प्रचलति। द्वादशवादने सप्तम्याः कक्षायाः आन्तर्जालीय कक्षा चलति। अद्य वयं संस्कृतविषयं पठामः। सप्तम्याः कक्षायाः संस्कृतविषयं पठामः। अद्य
भैया मैं जो।
अद्य वयं पञ्चमः पाठः चाणक्यवचनानि पठामः। प्यारे बच्चों, आप सभी का संस्कृत की इस कक्षा में स्वागत है। आज हम कक्षा सातवीं के पांचवा पाठ चाणक्य वचनानि पढ़ेंगे। तो चाणक्य वचनानि का तात्पर्य क्या होता है? चाणक्य के वचन। अब चाणक्य कौन है? तो चलिए चाणक्य के बारे में थोड़ी सी जानकारी हम ले लेते हैं। आचार्य चाणक्य नंद वंश के काल में एक प्रसिद्ध विद्वान थे। आचार्य चाणक्य जो थे, इनका मुख्य नाम कुछ और था, परंतु इनकी प्रसिद्धि चाणक्य के नाम से हुई। इनको आचार्य विष्णुगुप्त और कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है, और इसलिए भी इनको जाना जाता है, ये पदवाक्य प्रमाणज्ञ थे, अर्थात इनके मुख से निकली हुई कोई भी वाणी निरर्थक नहीं रही। इनकी बौद्धिक क्षमता बहुत ही अच्छी थी, ये बहुत बुद्धिमान थे। इनके बुद्धिमा बुद्धिमत्ता के बारे में हम बहुत सारी कहानियां सुनते हैं। जैसे एक महत्वपूर्ण कहानी है कि इन्होंने अपने बुद्धि बल से राजा नंद को समूल नष्ट कर दिया था और एक सामान्य से व्यक्ति को योग्य बना करके उसको राजा बनाया था और उसका नाम था चंद्रगुप्त। तो कहने का मतलब आचार्य चाणक्य बहुत बुद्धिमान थे और इन्होंने जो वचन कहे हैं, नीति परक वचन, नीति कहते हैं नियम, अर्थात हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्यों करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए, इन सब बातों को, इनकी इन सारी बातों को
यस सर.
आ, बच्चे आ, आप लोग अपना माइक बंद रखें, क्योंकि आप बीच में बोलते हैं तो फिर इधर अवरोध हो जाता है, तो आप लोग अपना माइक बंद रखेंगे, है ना। जब आपको जरूरत रहेगा तो आप लोग उस समय पे आप बात कर सकते हैं। तो नीति परक बातों का एक संग्रह किया गया जिसका नाम है चाणक्य नीति, और उसी ग्रंथ से आज के पाठ में जो श्लोक है वो लिए गए हैं। आचार्य चाणक्य महान राजनीति राजनीतिज्ञ थे और बहुत बड़े समाज सुधारक भी रहे हैं। तो चाणक्य के वचन जो है वो सदैव शाश्वत रहते हैं, अर्थात वो हर समय हर काल में उपयोगी होते हैं। तो बच्चों, इस पाठ को हमारे पाठ्यपुस्तक में शामिल करने का उद्देश्य है कि हम उसमें निहित जो भाव है, उसमें जो ज्ञान की बातें बताई गई है, उसको अपने जीवन में उतार सके और अपने जीवन को हम सुखमय बना सके। तो चलिए हम पाठ प्रारंभ करते हैं। नेक्स्ट, चाणक्य वचनानि, चाणक्य के वचन, आचार्य चाणक्य के वचन। और आप फिर से मैं एक बार इनका वास्तविक नाम बता रहा हूं, आप ध्यान रखिएगा। आचार्य चाणक्य का वास्तविक नाम विष्णुगुप्त था, है ना, विष्णुगुप्त, और इनको कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है। चलिए, श्लोकों का वाचन सस्वर करने आना चाहिए, और जब हम श्लोकों को गान करते हैं, गाते हैं, तब श्लोक सुनने में भी बड़े अच्छे लगते हैं और जल्दी याद हो जाते हैं। और श्लोकों को याद करना ये अच्छी आदत है, है ना। तो चलिए, श्लोक का उच्चारण हम कैसे करेंगे, इसको अब देखते हैं। गुणो भूषयते रूपम शीलम भूषयते कुलम। गुणो भूषयते रूपम शीलम भूषयते कुलम। सिद्धिर्भूषयते विद्यां भोगो भूषयते धनम। सिद्धिर्भूषयते विद्यां भोगो भूषयते धनम। गुणो भूषयते रूपम शीलम भूषयते कुलम। सिद्धिर्भूषयते विद्यां भोगो भूषयते धनम। इसमें जो कठिन शब्द है उनको एक बार देखते हैं। भूषयते, भूषयते माने शोभा देता है, भूषयते माने शोभा देता है। और ये भूषयते ये लट लकार का रूप है, है ना। भूषयते, भूषयेते, भूषयन्ते, ऐसा इसका रूप चलता है, ठीक है। तो ये भूषयते माने शोभा देता है, रूपम सुंदरता को, रूपम माने सुंदरता को, शीलम अच्छा स्वभाव, शीलम मतलब अच्छा स्वभाव, है ना। अब एक एक शब्दों का अर्थ देखते हैं। गुणों, गुणों को जब है ना देखेंगे तो ये है गुणः, ठीक है, क्या है? गुणः, है ना। तो गुणः माने गुण, हर व्यक्ति के अंदर में गुण होते हैं ना, अच्छे गुण, हाँ। तो भूषयते शोभा देता है, रूपम सुंदरता, है ना। अर्थात गुण से ही रूप की शोभा होती है, गुण से। अर्थात अब यहां कहने का मतलब यह है कि आप कितने भी सुंदर क्यों ना हो, लेकिन आपके अंदर यदि अच्छे गुण नहीं है तो आपकी सुंदरता किसी काम की नहीं होती है। इसलिए यहां पे बोला कि गुणो भूषयते रूपम, गुण होने से रूप की शोभा होती है। व्यक्ति के अंदर जब अच्छे गुण होते हैं तब उसकी रूप की शोभा होती है, नहीं तो रूप का केवल अकेले सुंदरता का कोई औचित्य नहीं होता है। शीलम भूषयते कुलम, शीलम, शीलम का मतलब होता है अच्छा स्वभाव, स्वभाव, आदत, है ना, अच्छी आदतें भूषयते शोभा देती है। किसको?
कुलम, कुल की शोभा अच्छे आदतों से होती है है ना? देखिए, कुल कुल का मतलब क्या है? कुल कहते हैं हमारे पूर्वजों से जो हमारी पारिवारिक जो स्थिति है, वो कुल कहलाती है। लेकिन आप कितने भी अच्छे कुल में पैदा क्यों ना हो जाओ, लेकिन आपके अंदर अच्छा स्वभाव नहीं है, अच्छा आचरण नहीं है, तो आपके कुल का कोई औचित्य नहीं होता है है ना? इसलिए यहाँ पे बोला गया कि शीलम भूषयते कुलम, कुल की शोभा आचरण से होती है, शील से कुल की प्रशंसा होती है। और तीसरा वाक्य इसमें है सिद्धिर्भूषयते विद्याम। सिद्धि, हम कोई कार्य को करते हैं तो वो कब सिद्ध होता है? सिद्धि का मतलब पूरा होना, है ना? ठीक है, तो कोई काम कब पूरा होता है? जब वो विद्या से किया जाता है, विद्या विवेक पूर्वक किया जाता है, है ना? तो इसका मतलब है विद्या की शोभा सिद्धि से होती है। अर्थात विद्या, आप कितने भी विद्वान क्यों ना हो, है ना, लेकिन आपके अंदर किसी कार्य को पूरा करने की क्षमता नहीं है तो आपकी विद्या किसी काम की नहीं है। तो विद्या की शोभा सिद्धि से होती है। सिद्धि मतलब कार्य के सिद्ध होने पर, कार्य जब पूरा हो जाता है तो ही विद्या की सिद्धि होती है, विद्या की शोभा होती है। अर्थात कितने भी विद्वान क्यों ना हो जाए, लेकिन आप अपनी उस विद्या से किसी कार्य को पूरा नहीं कर पा रहे हैं तो आपकी विद्वत्ता किसी काम की नहीं होती है। इसलिए यहाँ आचार्य चाणक्य ने कहा कि सिद्धिर्भूषयते विद्याम। और चौथा, भोगो भूषयते धनम। भोगो है ना, धनम, धन की शोभा किससे होती है? उपयोग करने से होती है, है ना? आप कितने भी धनवान क्यों ना हो जाएं, लेकिन आप धन का उपयोग नहीं कर पा रहे हैं, धन का आ, और कैसा उपयोग? गलत उपयोग नहीं, अच्छा उपयोग। धन का यदि आप अच्छा उपयोग नहीं कर सक रहे हैं, आप धन का अच्छा उपयोग नहीं कर पा रहे हैं, है ना? हर व्यक्ति को अपने जीवन जीने के लिए धन की आवश्यकता होती है, ठीक है? तो अपनी आ, अच्छी जरूरत को पूरा करने के लिए धन का उपयोग नहीं कर पा रहे हैं तो उसकी धन की कोई शोभा होगी क्या? उसका धन की कोई मतलब है? नहीं है। आदमी धन रहते हुए यदि भूखा मर रहा है तो उसका धन किसी काम का हुआ? नहीं हुआ। इसलिए आचार्य चाणक्य ने कहा कि धन की शोभा उचित भोग से होती है। भोग मतलब उपयोग, है ना? तो देखिए, अब पूरे श्लोक का अर्थ देखते हैं कि सुंदरता की शोभा अच्छे गुणों से होती है। व्यक्ति के अंदर सुंदरता कब आती है? जब उसके अंदर सुंदरता कब, उसके शरीर की जो सुंदरता है वो कब आ, अच्छा लगता है? जब उस व्यक्ति के अंदर बहुत सारे अच्छे गुण हैं, है ना? और कुल की शोभा होती है आचरण से, अच्छा स्वभाव से, और विद्या की शोभा होती है सिद्धि प्राप्त करने से, कार्य को पूरा करने से, और धन उपयोग करने से, उचित सही उपयोग करने से। अर्थ आपकी किताब में दिया हुआ है, उस अर्थ को एक बार मैं पढ़ता हूं। गुण की, गुण से रूप की शोभा होती है, शील से कुल की प्रशंसा होती है, विद्या की शोभा सिद्धि से होती है, और धन की शोभा उचित भोग से होती है। तो ये श्लोक आपको समझ में आ गया होगा। हम अगले श्लोक की ओर चलते हैं। चलिए श्लोक का वाचन करते हैं, सस्वर वाचन। कोकिलानां स्वरो रूपम स्त्रीणां रूपम पतिव्रतम विद्यारूपम कुरूपाणां क्षमारूपम तपस्विनाम। कोकिलानां स्वरो रूपम स्त्रीणां रूपम पतिव्रतम विद्यारूपम कुरूपाणां क्षमारूपम तपस्विनाम। अच्छा, अभी हम लोग रूप के बारे में पढ़ रहे थे ना? हाँ, तो इस श्लोक में किसका क्या रूप है उसको अब बता रहे हैं, है ना? तो चलिए इसको एक बार फिर से इस श्लोक का वाचन करना आप लोग सीखिए, आप लोग घर में करिएगा वाचन, है ना? कोकिलानां स्वरो रूपम स्त्रीणां रूपम पतिव्रतम विद्यारूपम कुरूपाणां क्षमारूपम तपस्विनाम। कोकिलानाम शब्दार्थ देखते हैं। कोकिला नाम कोयलों का। कोयल, कोयल एक पक्षी है ना, जानते हो ना? हाँ। कुरूपाणाम, कुरूप, कुरूप माने जो सुंदर नहीं है, कुरूप माने जो जिनकी शरीर शारीरिक सुंदरता नहीं है। तपस्वी नाम तपस्वियों की। अब देखते हैं कोकिला नाम कोयल, कोयलों की। कोयल एक पक्षी है, उन पक्षियों की। स्वरो, स्वर, आवाज, रूपम, रूप होता है। कोयलों का रूप उनका स्वर होता है, उनकी आवाज होती है। कैसे? देखो कोयल को देखने में कैसा लगता है, काला काला दिखता है कोयल। आपके आ, आपको आपके स्क्रीन में कोयल का चित्र दिख रहा होगा, काला दिख रहा है। अब इसकी कोई सुंदरता है क्या? नहीं, सुंदर तो नहीं दिख रही है ये पक्षी। तो इसकी सुंदरता इसकी आवाज होती है। क्यों? क्योंकि ये जब कुहू कुहू ऐसा बोलते बोलती है ना, तो बड़ी मधुर आवाज आती है। इसलिए यहां बोल बताया कोयलों की सुंदरता, कोयल पक्षी की सुंदरता उस उसका स्वर होता है, उसकी आवाज होती है, है ना। और स्त्रीणाम रूपम पतिव्रतम, स्त्री, स्त्री माने औरत, महिला, महिला का सबसे सुंदर रूप पतिव्रतम, पतिव्रत धर्म से है, अर्थात अपने पति का अनुसरण करना, है ना। तो स्त्री कितनी भी सुंदर क्यों ना हो, लेकिन वो पति पतिव्रत नहीं है तो उसकी सुंदरता किसी काम की नहीं है। तो स्त्रियों की सुंदरता पतिव्रत धर्म से है। और तीसरा वाक्य है विद्यारूपम कुरूपाणाम, विद्यारूपम कुरूपाणाम, कुरूप, कुरूप माने जिनका शरीर सुंदर नहीं है, है ना, जिनका शरीर सुंदर नहीं है उनको कुरूप कहते हैं, है ना।
बेटा
तो लेकिन व्यक्ति सुंदर भले दिखने में सुंदर नहीं है, लेकिन यदि वो विद्यावान है, उसके पास बहुत सारा ज्ञान है, तो ऐसा व्यक्ति क्या हो जाता है, ऐसे व्यक्ति की सुंदरता उसकी विद्या होती है, है ना। हम बहुत सारे उदाहरण देखते हैं, है ना।
तो मनुष्य जो कुरूप होते हैं, जो शारीरिक रूप से जिनकी शरीर सुंदर नहीं होता है, जिनके चेहरे में सुंदरता नहीं झलकती है, ऐसे व्यक्ति की सुंदरता विद्या बन जाती है है ना? और चौथा वाक्य है क्षमा रूपम तपस्वी नाम। तपस्वी है, तपस्वी माने जो तपस्या करने वाले जो होते हैं, तपस्या में जो लीन होते हैं, लगे रहते हैं, है ना, तप करने वाले होते हैं। तो ऐसे जो तप करने वाले जो लोग होते हैं, उनका रूप क्या हो, हो जाता है? क्षमा, क्षमा, है ना, उनका रूप होता है। तो चलिए आपके पुस्तक में जो अर्थ दिया है उस अर्थ को एक बार पढ़ते हैं। कोयल की शोभा उसके मीठे स्वर से होती है, है ना। कोयल दिखती भले काली है, लेकिन जब वो बोलती है तो उसकी जो आवाज है वो बड़े बड़ी मधुर हो जाती है, होती है। इसलिए कोयल की सुंदरता, कोयल की शोभा उसकी स्वर, उसके आवाज से है। स्त्री की शोभा पतिव्रत धर्म को पालन करने से है, और कुरूप माने जो दिखने में सुंदर नहीं है, उनकी शोभा विद्या से होती है। और इसी प्रकार तपस्वी की शोभा क्षमा से जानी जाती है। क्षमा करने वाले होते हैं। यदि तपस्वी क्षमा करने वाला है तो वो क्षमा ही उसकी आ, उसका रूप हो जाता है। तो चलिए अगले तीसरे श्लोक की ओर चलते हैं। चलिए देखिए, बहुत सुंदर श्लोक है। चलो सस्वर वाचन करेंगे। काकः कृष्णः पिकः कृष्णः को भेदो पीक काकयोः। काकः कृष्णः पिकः कृष्णः को भेदो पीक काकयोः। वसन्ते समये प्राप्ते काकः काकः पिकः पिकः। है ना? फिर से एक बार वाचन करते हैं। काकः कृष्णः पिकः कृष्णः को भेदो पीक काकयोः। वसन्ते समये प्राप्ते काकः काकः पिकः पिकः। है ना? बहुत सुंदर श्लोक है। अब इसका अर्थ को देखते हैं, एक एक शब्दों के अर्थ को देखते हैं। का कहा, का कहा कौवा, कौवा देखे हो ना? देखो चित्र में दिख रहा है कौवा। हाँ, पिकह, पिकह माने कोयल, है ना? पिका माने कोयल। अभी हम पिक माने उसको कोकिल भी कहते हैं, पिक को कोकिला भी कहते हैं, पिका माने भी कोयल होता है है ना? ठीक है? तो आप याद रखिए, देखिए आपको कोयल के बहुत सारे अर्थ पता चल गए ना। कोयल को संस्कृत में क्या कहते हैं? पिका भी कहते हैं और कोकिला भी कहते हैं। और काका माने कौवा, कृष्ण कृष्ण माने काला, कृष्ण माने काला। देखो कौवा का रंग काला होता है कि नहीं? और कोयल का रंग कैसा होता है? कोयल का रंग भी काला होता है। तो यहाँ पे वही बोला है ना, आचार्य चाणक्य जी वही कहते हैं कि काकः कृष्ण पिकः कृष्ण, कौवा भी काला होता है और कोयल भी काली होती है, है ना, दोनों काले होते हैं। तो को भेदो पीक काकयो हो, को भेदो कह भेदः, दोनों में क्या भेद है? कौवा में और कोयल में क्या भेद है? पीक काकयो, पीक माने कोयल, काकयो मतलब कौवा, माने कौवा, कोयल और कौवा दोनों में ये पीक काकयो द्विवचन हो गया है ना, दोनों को एक साथ मिला दिए, अलग अलग करेंगे तो ये समास हो जाता है। पीकश्च काकश्च पीक काकयो, ऐसा हो जाता है, है ना, द्वंद्व समास है यहाँ पे। तो पीक, पीक माने कोयल, काका माने कौवा, दोनों काले होते हैं, तो दोनों में क्या भेद है, ऐसा पहले पूछ रहे हैं। और फिर उत्तर दूसरे लाइन में उत्तर दे रहे हैं, क्या? वसंते समये प्राप्ते, वसंते समये प्राप्ते, वसंते मतलब वसंत ऋतु में, वसंते मतलब वसंत ऋतु में। आपको ऋतुओं के नाम तो पता होंगे, है ना, कितने ऋतुएं होती हैं? छह ऋतुएं होती हैं हमारे भारतवर्ष में, तो है ना, तो हमको अपने ऋतुओं के नाम पता होने चाहिए। तो आप लोग अपने भारत में जो ऋतुएं हैं उनके नाम को कॉपी में लिखिएगा, अपने बड़े बुजुर्ग से पूछिएगा, अपने मम्मी से, पापा से, दादा दादी से, है ना, ऋतुओं के नाम को आप पूछ करके रखिएगा, क्योंकि ये हमें याद होने चाहिए, है ना। तो बसंते, वसंते, तो यह वसंते शब्द में सप्तमी विभक्ति एक वचन है, तो और समय माने समय शब्द में भी सप्तमी विभक्ति एक वचन है, है ना। तो वसंते समये प्राप्ते, वसंत ऋतु के समय आने पर, वसंत ऋतु के समय आने पर कि कौन कौआ है और कौन कौन कौआ है और कौन कौन कौआ है और कौन कोयल है? ये दोनों तो काले होते हैं, दोनों काले होते हैं ना, तो कैसे पता चलेगा ये कौआ है ये कोयल है? तो बोले कि वसंत ऋतु के आने से पता चलता है कि कौआ कौआ होता है और कोयल कोयल हो, होती है, है ना? क्यों? क्योंकि कौआ जो है मधुर बोलता है क्या? नहीं, कौआ की आवाज में कर्कशता होती है। कौआ का आवाज काव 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 ऐसा आवाज करता है। ये सुनने में सुंदर लगता है क्या? नहीं। लेकिन जब वसंत ऋतु में कोयल आवाज करती है, है ना, कुहू कुहू ऐसा, तो वो बड़ा सुंदर आवाज लगता है, मन को अच्छा लगता है। अभी इससे पहले हम पढ़े थे ना कि कोयल की सुंदरता उसकी आवाज होती है, है ना? तो यहाँ पे वही बात है कि कौवा भी काला है और कोयल भी काली है, दोनों में क्या भेद है? तो उत्तर है कि वसंत ऋतु के आने से कौवा कौवा हो जाता है और कोयल कोयल हो जाती है, है ना? क्योंकि दोनों के आवाज से पता चल जाता है कि ये कौवा है कि ये कोयल है। अच्छा बच्चों, आपको पता है कि कोयल बुद्धिमान भी होती है, बुद्धिमती होती है, उसके में बहुत बुद्धि होती है। कैसे पता है? कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती है, कोयल अपने अंडों को कौवा के घोंसले में देती है और उसके अंडे का सेवा, उसको सेकने का काम कौवा करता है। और जब उसके बच्चे हो जाते हैं तो भी कौवा को पता नहीं चलता है कि ये मेरा बच्चा है कि कोयल की कोयल का बच्चा है। लेकिन जैसे वसंत ऋतु आता है तो वो बच्चा जो है, कौवा का बच्चा काव काव बोलता है और कोयल के जो बच्चे होते हैं वो मधुर कुहू कुहू की आवाज करते हैं, तो उससे पता चलता है। इसलिए यहां बोला कि वसंत ऋतु आने से कौवा कौवा है और कोयल कोयल है। चलो अर्थ को एक बार देखते हैं। कौवा, क्षमा करेंगे, कौवा काला होता है, कोयल भी काली होती है, दोनों में क्या भेद है? तो बसंत ऋतु के समय पता चलता है कि कौवा कौवा है और कोयल कोयल है। देखिए आचार्य चाणक्य कितनी अच्छी बात बताए ना। तो चलिए ये तीसरा श्लोक यहां हमारा समाप्त होता है। हम चौथे श्लोक की ओर चलते हैं, इसका वाचन करेंगे।
धनिकः श्रोत्रियो राजा, नदी वैद्यस्तु पंचमः। धनिकः श्रोत्रियो राजा, नदी वैद्यस्तु पंचमः। पंच यत्र न विद्यन्ते, तत्र वासं न कारयेत्। पंच यत्र न विद्यन्ते, तत्र वासं न कारयेत्। फिर से एक बार वाचन करते हैं। देखिए, मैं दो बार इसलिए पढ़ रहा हूँ कि आप लोग वाचन करना सीखिए, श्लोक का गा, गायन करना सीखिए, है ना? तो चलिए, धनिकः श्रोत्रियो राजा, नदी वैद्यस्तु पंचमः, पंच यत्र न विद्यन्ते तत्र वासं न कारयेत्। धनी कहा कठिन शब्दों को देखते हैं। धनी कहा धनी कहा माने धनवान। धनवान किसको क्या बोलेंगे? जिसके पास बहुत सारा धन होता है, जिसके पास बहुत सारा धन होता है है ना? धनिका माने धनवान। श्रोत्रिय, श्रोत्रियो माने वेद जानने वाले पंडित। अब वेद जानने वाले का मतलब, वेद का मतलब होता है ज्ञान। वेदों में ज्ञान की बातें बताई गई हैं, तो जो वेदों को जानता है वो श्रोत्रिय कहलाता है, जो वेदों को जानता है वो पंडित कहलाता है। और वेदों को जो नहीं जानता वो पंडित नहीं कहलाएगा, ये याद रखना, है ना? तो जो वेद में जो विद्या है, वेद में जो ज्ञान की बात बताया गया है, बताई गई है, उस उन उन ज्ञान की बातों को जानने वाले को श्रोत्रिय या पंडित कहते हैं, है ना? तीसरा राजा, राजा माने राजा, सब जानते हैं, है ना? नदी, नदी माने नदी, है ना? नदी के क्या-क्या लाभ हैं आपको पता है ना? चलिए आप अपनी कॉपी में लिखिएगा कक्षा के बाद, नदी से हमें क्या-क्या लाभ होती है, तीन चार लाइन हिंदी में लिखिएगा, है ना? ठीक है, हाँ। तो नदी माने नदी, और वैद्य, वैद्य माने चिकित्सक। वैद्य के क्या क्या कार्य होते हैं? वैद्य जब कोई व्यक्ति रोग से ग्रसित हो जाता है, बीमार हो जाता है, तो वैद्य उसकी, आ, उसका इलाज करते हैं, है ना? आजकल की भाषा में डॉक्टर कहते हैं।
ठीक है? तू तो पंचमः पंचमः माने पाँच। ये पाँच कौन कौन पाँच? धनिकः धनिकः माने धनवान, श्रोत्रिय श्रोत्रिय माने पंडित, ज्ञानी, है ना? विद्वान, राजा माने राजा, कितने हो गए? तीन। नदी, चार, और वैद्य, पाँच। फिर से देखो, धनवान, विद्वान, राजा, नदी और वैद्य, ये पाँच ये पाँच। यत्र यत्र माने जहाँ, यत्र माने जहाँ, ये अव्यय पद है। यत्र माने जहाँ, पंच, ये पाँच, न विद्यन्ते, न माने नहीं, विद्यन्ते माने रहते हैं, है ना? ये पाँच जहाँ नहीं रहते हैं। विद्यन्ते विद धातु का आत्मनेपद का लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है। और इसका रूप कैसे चलता है? विद्यते, विद्येते, विद्यन्ते। विद्यसे, विद्येथे, विद्यध्वे। विद्ये, विद्यावहे, विद्यामहे, है ना? तो हमको ये जानना है विद्यन्ते लट लकार, विद धातु का लट लकार प्रथम पुरुष का बहुवचन है, इतना हमको जानना है, ठीक है? और विद्यन्ते माने रहते हैं, और न विद्यन्ते माने नहीं रहते हैं। कौन नहीं रहते हैं? ये पाँच। कौन कौन से पाँच? धनिकः, श्रोत्रिय, राजा, नदी, वैद्य। ये पाँच जहाँ जहाँ का तात्पर्य जिस देश में, जिस स्थान में नहीं रहते हैं। तत्र तत्र ये भी अव्यय है और इसका अर्थ होता है वहाँ, है ना, यहाँ वहाँ। तो जहाँ ये नहीं होते हैं ये पाँच, वहाँ वासम, वास मतलब निवास, रहना। न माने नहीं, न माने नहीं, कारयेत करना चाहिए, कारयेत माने करना चाहिए, और न कारयेत नहीं करना चाहिए, वासम न कारयेत रहना नहीं चाहिए, है ना, निवास नहीं करना चाहिए। तो चलिए एक एक शब्दों का अर्थ देखें। अब अर्थ देखते हैं, पूरे श्लोक का भावार्थ देखते हैं।
धनी कहा माने धनवान, श्रोत्रिय माने वेदों को जानने वाले विद्वान, राजा माने राजा, नदी माने नदी और वैद्य। ये पाँच जहाँ नहीं होते हैं, उस देश में निवास नहीं करना चाहिए। अब ऐसा आचार्य चाणक्य ने क्यों कहा? तो इसको अब अब समझते हैं। धनी कहा माने धनवान। भाई देखिए, जिस देश में धनवान व्यक्ति नहीं है और अचानक किसी व्यक्ति को धन की आवश्यकता हो गई तो उसकी सहायता कौन करेगा? इसलिए धनवान का होना आवश्यक है। फिर श्रोत्रिय माने विद्वान विद्वान माने ज्ञानी आदमी। तो देखिए, यदि आपको कोई समस्या आ गई और आपके समस्या का समाधान करने वाला कोई ज्ञानी व्यक्ति नहीं है तो आप उस देश में रहेंगे तो आपको कष्ट ही होगी, कष्ट की प्राप्ति होगी। और तीसरा है राजा। जिस देश में यदि राजा नहीं है तो वहाँ तो लोग क्या हो जाएँगे? नियमों को का पालन करना बंद कर देंगे और वहाँ पे क्या हो जाएगा? अंधेर नगरी हो जाएगा कि हर व्यक्ति अपने अपने मन से अपने हिसाब से काम करने लग जाएगा। तो आदमी जब स्वार्थी हो जाता है तो उसके स्वार्थ के कारण दूसरों को कष्ट होने लगेगा। तो जहाँ धनवान नहीं है, जहाँ विद्वान नहीं है, जहाँ राजा नहीं है, वहाँ कष्ट ही कष्ट है है ना? इसलिए ये तीन आवश्यक है। और चौथा नदी तो नदी से हमें जल की प्राप्ति होती है, पानी की प्राप्ति होती है। और हमारे दैनिक जीवन में पानी बहुत आवश्यक है। हम बिना पानी के अपने अपने जीवन को सुखमय नहीं बना सकते। पानी के बहुत सारे उपयोग हैं, आप सब जानते हैं, कक्षा सातवीं में पढ़ रहे हैं, है ना? तो नदी नहीं है और वैद्य तो वैद्य क्यों? तो भाई, यदि उस जगह में आप निवास कर रहे हो जहाँ कोई डॉक्टर नहीं है, कोई वैद्य नहीं है और कोई बीमार हो गया तो उसका इलाज कैसे होगा? इसलिए आचार्य चाणक्य ये कहते हैं कि जिस देश में धनवान नहीं है, विद्वान नहीं है, राजा नहीं है, नदी नहीं है और वैद्य नहीं है, ये पाँच दिश जिस राज्य में नहीं है, उस राज्य में, उस देश में व्यक्ति को कभी निवास नहीं करना चाहिए। क्योंकि यहाँ यदि निवास करेंगे तो आपकी, आपको जब समस्या आएगी तो आपका समस्या का समाधान उस जगह पे नहीं होगा और आपको फिर उस समस्या के समाधान के लिए भटकना पड़ेगा, है ना? इसलिए आचार्य चाणक्य की बात देखिए आपके जीवन से संबंधित है। हम इस श्लोक को यदि अपने जीवन में अपनाएँगे तो हमें हमारा जीवन बड़ा सुखमय और आ, आ, बना सकते हैं। अच्छा चलिए अब वर्तमान संदर्भ में आप देखिए, है ना, कि ये पाँच को हम कैसे बता सकते हैं, है ना। इन आप जो है आ, इन पाँचों के लाभ को, है ना, कि धनवान से क्या लाभ, विद्वान से क्या लाभ, राजा से क्या लाभ, नदी से और वैद्य से, इन पाँचों के लाभ को। हाँ अच्छा, आज के संदर्भ में देखेंगे तो धनवान का मतलब बैंक, बैंक है होता है ना, जहाँ आपको अपनी राशि जमा करके रखते हैं और जरूरत होने पे हम ले लेते हैं, है ना। और विद्वान, विद्वान मतलब आपकी समस्या पे आपकी समस्या का निवारण करने वाले, है ना। राजा मतलब नेतृत्व करने वाले, है ना। और नदी मतलब तो जानते हैं, और वैद्य मतलब चिकित्सक। इसको तो मैं बताया कि यदि आपको, तो ये पाँच जिस जगह में नहीं है वहाँ निवास नहीं करना चाहिए, क्योंकि वहाँ निवास करने से व्यक्ति को तकलीफ के अलावा कुछ नहीं मिलने वाला है, है ना। तो ये आज भी देखिए, ये कई सौ साल पहले ये बात को आचार्य चाणक्य ने कहा है और ये आज भी, ये वर्तमान समय में भी उतने ही जरूरी है और आने वाले हजारों साल बाद भी ये आवश्यक रहेगा। इसलिए आचार्य चाणक्य को बहुत बुद्धिमान कहा गया है, ठीक है। हाँ, आपके आसपास, अच्छा चलिए आप अपनी कॉपी में ये लिखिएगा कि आपके आसपास में ये पाँच है कि नहीं है, तो आप उसके विषय में लिखिएगा थोड़ी थोड़ी, है ना, हिंदी में लिखिएगा, अपनी मातृभाषा में लिखिएगा, ठीक है, और अपने शिक्षक से उसकी जाँच करवाइएगा। आपके पुस्तक में जो अर्थ दिया हुआ है उसको पढ़ते हैं। धनवान लोग, पंडित, वेद के जानने वाले अर्थात ज्ञानी, राजा, नदी, वैद्य, चिकित्सक, जिस जगह इन पाँचों का अभाव हो, अर्थात ये पाँच नहीं है, उन पाँच जगहों ना हो, वहाँ हमें निवास नहीं करनी, करना चाहिए। चलिए आगे। हम्म, अंतिम श्लोक है पांचवा श्लोक। जल बिंदु निपातेन क्रमशः पूर्यते घटः। फिर से पढ़ते हैं, जल बिंदु निपातेन क्रमशः पूर्यते घटः, सहेतु सर्व विद्यानां धर्मस्य च धनस्य च। जल बिंदु निपातेन क्रमशः पूर्यते घटः, सहेतुः सर्व विद्यानां धर्मस्य च धनस्य च। ये भी बहुत सुंदर श्लोक है जो हमारे जीवन में उपयोग आने वाले हैं, हमारे जीवन को सुखमय बनाने वाले हैं। तो चलिए आ, इसका अर्थ हम देखते हैं जल बिंदु निपाते न जैसे पानी के बूंदों के बूंदों को गिराने से पानी के बूंदों के गिर, के गिरने से क्रमशः धीरे धीरे पूर्यते पूरा हो जाता है। क्या? घड़ा। एक एक बूंद से घड़ा भर जाता है। जिस प्रकार से बूंद बूंद जल के गिरने से घड़ा भर जाता है इसी प्रकार से है ना कण कण से धन इकट्ठा होता है। एक एक रुपयों से धन को संचय किया जा सकता है और धर्म मतलब कर्तव्य, धीरे, कर्तव्य कर्मों को धीरे धीरे करके इनको भी इकट्ठा किया जा सकता है। अर्थात जिस प्रकार बूंद बूंद से घड़ा भरता है, उसी प्रकार से विद्या, है ना, धन और धर्म भी उसी प्रकार से इकट्ठे होते हैं। तो हमको धीरे धीरे धर्म को, कर्तव्य को, धन को और विद्या को धीरे धीरे संग्रह करना चाहिए, संचय करना चाहिए, इकट्ठा करना चाहिए। तो ये हमारे जीवन के लिए बहुत ही अच्छा उपदेश है और ये हमेशा हमारे लिए लाभकारी रहेगा। तो बच्चों, आपके लिए एक गृह कार्य है। दो श्लोक आपको दिख रहे हैं। जल बिंदु निपातेन क्रमशः पूर्यते घटः सहेतु सर्व विद्यानां धर्मस्य च धनस्य च। कोकिलानां स्वरो रूपम स्त्री स्त्रीणां रूपम पतिव्रतम विद्या रूपम कुरूपाणाम क्षमा रूपम तपस्विनाम। ये दोनों श्लोक को आप अपनी कॉपी में मातृभाषा में अनुवाद कीजिएगा और अपने शिक्षक से उसकी जांच करवाइएगा। आज के लिए हमारी कक्षा में इतनी, इतना ही। आप इन, इस पाठ को और अच्छे से ध्यान से पढ़िएगा, समझने का प्रयास कीजिएगा और जो कार्य आपको दिए गए हैं उन कार्यों को आप अपनी कॉपी में करिएगा, अर्थ को भी समझिएगा और श्लोक को याद करिएगा, सस्वर वाचन करने का अभ्यास करिएगा। आप अपने विद्यालय में प्रार्थना के समय में श्लोकों का वाचन किया करें तो आपको सब लोग आपको देख करके, आपकी वाणी को सुन करके आपसे प्रसन्न होंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर अगली कक्षा में मिलेंगे। धन्यवादाः, नमो नमः, पुनर्मिलामः।
नहीं।